इस आज की वीडिय में बाथ करेंगे कि आपकी ऐसी जो देट और बार वेर्थ को शो ना हो से किसे अभी न ऊसरैके चलते हैं फीडियो गीतरा तो सिंपली सबसे पहले तो आप पर फेस्ट बुकि के बाद अपने फेस्बुक को ओपन करना है open करने के बाद ऊपर यह 3 lines देखने को मिलेंगी आपने इन 3 lines के ऊपर click करना है तो click करेंगे आपने scroll down करना है scroll down करेंगे तो निचे इस setting and privacy का option देखने को मिल जाएगा so guys आपने इस option के ऊपर click करना है तो number 1 पर ही setting आजाएगी और number 2 पर privacy shortcut तो so guys आपने privacy shortcut वाले option को open कर लेना है तो आप जिस तरह ही privacy shortcut वाले option को open करेंगे तो इधर फिर आगे कुछ setting देखने को मिल जाएंगी तो number first पर ही आजएगा review of view important privacy setting So guys आपने इस review of view important privacy setting आपने इसके ओपर click करना है तो इधर फिर आपको कुछ option देखने को मिल जाएंगे तो number first पर who can see what your share तो आपको ये option देखने को मिल जाएगा तो guys आपने इस option को open करना है open करने के बाद नीची आपने इसे continue कर देना है तो guys आपने इसे continue करना है तो इधर आपको एक option देखने को मिल जाएगे अगर आप ये hide करना चाते हैं तो नीची आपको only me का option देखने को मिलेगा तो guys आपने only me वाले option के ओपर click कर देना है उसके बाद जहाँ पर आपके year है उसके सामने में friends of friends जो है वो select है आपने उसके उपर click करना है उससे भी only me कर देना है तो just this setting करेंगे उसके बाद आप आप आएंगे जो date of birth है वो hide हो जाएगी आपके किसी भी other person को आपके friend को या किस कोई और जो है वो देखना चाता है आपकी date of birth वो नहीं देख सकता just इतनी सी setting थी जिससे आप जो अपने facebook की date of birth है उसे hide कर सकते है so guys आपका facebook के ओपर कोई भी question है तो नहीं चेक मिट बाक्स है आप उतरो मुझे से जोड़ शेर कीजे so guys